हेलो दोस्तों, makita कंपनी का चौदह इंची कटिंग मशीन किसी के पास रिपेयर करने के लिए दिया था, उसने इसमें आर्मेचर को चेंज करना था, वो आर्मेचर मिला नहीं बोल रहा था तो उसके बाद बहुत दिन से पड़ा हुआ था। तो मशीन ऐसे ही लेके आया है, देखिए इसके आर्मेचर फील्ड सब कुछ खुला हुआ है। तो आपको हम बॉडी दिखा देते हैं, इसके अंदर कुछ नहीं है। इसका मॉडल नंबर है 2414NB। तो इसमें फील्ड जहाँ पे फिटिंग होता है ना, इसमें क्लिप के, क्लिप से इसको फिटिंग होते हैं। तो हम आपको फिटिंग करके दिखाते हैं। देखिए आपको ऐसे हाथों से इसको पुश करके इसको फिटिंग करना है। कैसे फिटिंग करना है आपको दिखा देंगे। तो मशीन को देखो, मशीन के देख के आपको लग रहा है बहुत दिन से रखा हुआ है, बोला एक साल से रखा हुआ है, उसने बहुत सारे कोशिश किया, उसमें आर्मेचर लेके नहीं आ पाया। तो जो पंखा मोटर का काम करता है ना, वो जहाँ से माल खरीदते हैं वहाँ पे ऐसे पावर टूल्स के मशीन नहीं मिलते हैं, इसीलिए इतना दिन उसको लग गया। तो जो पावर टूल्स का काम करता है वो जहाँ से माल खरीदते हैं ना, आपको बोलने से ही सामान दे देगा। देखिए इसका फील्ड बहुत ही अच्छे है और इसमें बिल का जो कोटेड है वो बहुत ही हैवी है। तो हम इसको सीरीज में पहले टेस्ट कर लेते हैं। तो बहुत दिन से रखा हुआ था, हम इसको फिटिंग करेंगे। तो फिटिंग करने के लिए ऐसे कुछ आपको दोनों साइड से स्क्रू ड्राइवर डाल लेना है। तो उसके बाद उसको सेंटरिंग करने के बाद दोनों को जहाँ पे नट डालते हैं ना, उस पर आपको डाल लेना है। उसके बाद हाथों से पेस्ट करके आपको बढ़िया से बैठा लेना है। आपको ज़मीन पे इसको ठोकना नहीं है, लकड़ी से ठोक के आपको सेट कर लेना है। देखिए ऐसे करके आपको सेट करने के बाद नट को बढ़िया से कस लेना। तो मशीन फिट हो गया है, मशीन का फील्ड बढ़िया से मैंने फिटिंग कर लिया। थोड़ा वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया था, हम थोड़ा फास्ट में आपको दिखा देते हैं। तो उसमें फैन गार्ड भी हम फिटिंग करके लेते हैं, बढ़िया से फैन गार्ड फिटिंग हो गया। हमें अभी क्या करना है, इसमें टेस्ट करना है। तो इसमें कार्बन जहाँ पे डालते हैं ना, उसमें हम टेस्टर ये स्क्रू ड्राइवर ऐसे डाल लेते हैं। टेस्टिंग कर लिया, बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो अभी हम क्या करेंगे, देखिए इसमें दो, इसमें आर्मेचर है ना, आर्मेचर का बैरिंग हम खोल लेते हैं। तो बैरिंग को मेरे ए पुलर के मदद से हम बैरिंग को खोल लेते हैं। इसके बैरिंग जो है ना, बैरिंग ख़राब नहीं हुआ है, तो बैरिंग को हम बढ़िया से बाहर कर लिया। ग्रीसिंग करके हम आपको एक चीज़ दिखाते हैं। हम आज कुछ अलग करेंगे। जो ये बैरिंग है ना, बैरिंग को हमें बाहर करना है। देखिए इसमें बाहर कर रहे हैं हम। इसमें जो जेड है ना, टू आर एस जेड, उसको पहले बाहर करना है। आपको इसको सर्जिकल ब्लेड लेना है तो बढ़िया से बाहर कर सकते हो। जो सर्जिकल ब्लेड होता है ना, उसी की मदद से हम बाहर करते हैं। तो इसमें जो फाइबर जहाँ पे बैरिंग बैठता है ना, उसको आपको धीरे से इसको बाहर करना है। देखिए इसमें बाहर हम कर रहे हैं, बढ़िया से बाहर हो गया है।
तो हम बैरिंग को ख़राब नहीं करेंगे, कंपनी वाला बैरिंग है, बहुत ही महंगे होता है और बहुत दिन चलते भी हैं। तो फाइबर जो है ना, उसको आप ऐसे बाहर नहीं कर पाओगे, तो आपको बैरिंग को खोलना है, खोलने के बाद ही आप बाहर कर पाओगे। तो हम थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। बैरिंग का जो बॉल है ना, एक साइड से करने के बाद उसके बॉल को हमें निकालना है। उसके बाद जो अंदर बैरिंग जहाँ पे बैठते हैं ना, तो वो भी बाहर करना है। वो पुलर से मदद से हम बाहर कर सकते हैं। तो ये बैरिंग को हम दोबारा से फिटिंग करेंगे। तो आज हम कुछ अलग करेंगे। देखिए इसमें जो बॉल है ना, एक एक करके हम बॉल को बाहर कर लेते हैं। तो बढ़िया से बाहर हो गया, देखिए बढ़िया से हम बाहर कर लिया है। तो ये इसमें जो गार्ड होता है ना, तो ऐसे बैरिंग के ऊपर के कलर ऊपर बैठ जाता है, उसको हम ख़राब नहीं करेंगे। तो उसका काम होता है, बैरिंग जब भी टूट जाएगा ना, तो आर्मेचर में कुछ भी ख़राब नहीं करेगा। तो हम इसको थोड़ा छोटा बना लेते हैं, उसके बाद बैरिंग को हम बढ़िया से पकड़ लेते हैं। आपके पास ऐसे पुलर रहेगा तो बढ़िया से बाहर कर पाओगे, नहीं तो बाहर नहीं कर पाओगे। तो हम छोटे वाला हिस्सा है बैरिंग का हम खोले हैं, उसको बाहर कर लेते हैं बढ़िया से। देखिए इसमें बाहर कर लिया, देखिए बाहर हो गया है। तो हम इसमें जो भी बैरिंग था कंपनी वाला, वो बैरिंग को हम नहीं इसमें फेंकेंगे। कंपनी वाला बैरिंग को ग्रीस करने के बाद हम फिटिंग करेंगे। देखिए फाइबर गार्ड हम अलग कर लेते हैं। इसमें हम आपको आर्मेचर दिखा रहे हैं। ये सौ मास्टर कंपनी का आर्मेचर है, ओरिजिनल आर्मेचर नहीं है। तो हम जब भी मशीन रिपेयर करते हैं ना, देखिए इसमें मॉडल नंबर सेम है। तो मैं जितने भी मशीन का आर्मेचर चेंज करता हूँ, कंपनी वाला कभी नहीं यूज़ करता हूँ। जो लोकल वाला मार्केट में जो चालू माल होता है ना, वही हम यूज़ करते हैं। सौ मास्टर कंपनी का जो भी प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छे होता है, मशीन भी अच्छे होता है। आप सौ मास्टर कंपनी का हर पेयर पास यूज़ कर सकते हो। तो हम दो आर्मेचर आपको हाथों में लेके दिखाते हैं, कंपनी का जो ओरिजिनल आर्मेचर है और सौ मास्टर कंपनी का जो आर्मेचर है, आपको कौन सा आर्मेचर अच्छा दिखाई दिया। सौ मास्टर कंपनी का जो आर्मेचर है वो कंपनी से अच्छा लग रहा है। तो देखो, कंपनी तो कंपनी होता है, जो मार्केट में डी माल डुप्लीकेट माल होता है वो कंपनी से ज़्यादा अच्छा कर देता है। तो बढ़िया काम हो जाए तो इसलिए उसको बेचा भी जाता है बढ़िया से। तो हम आपको एक चीज़ दिखाते हैं। मैं बैरिंग का जो बैरिंग को तोड़ के खोला है, तो खोलने का बाद ऐसे कुछ लगा है। देखिए मैं बैरिंग को खोल लिया है। उसके बाद हम बैरिंग को फिटिंग करके आपको दिखाएंगे, उसके बाद बैरिंग फिटिंग करके मशीन चला के दिखाएंगे। तो ऐसा काम शायद कोई आपको करके नहीं दिखाएगा। आज मैं पहली बार किया है, मेरे को पता नहीं था ऐसे करके हम कुछ काम को कर सकते हैं। मैंने सोचा हम करके देखते हैं। तो ऐसे करके ये बैरिंग ख़राब नहीं होता। बैरिंग का हम खरीदे जाएंगे तो ये बैरिंग 200 से ज़्यादा ही लगेंगे। कंपनी वाला बैरिंग है, बहुत महंगा भी होता है। और इसके कंपनी ऐसे बैरिंग आप खरीदने जाओगे एक सौ अस्सी रुपया लगेंगे। और अंदर वाला जेट जो रहेगा, अंदर वाला जहाँ पे बैरिंग फिटिंग होता है वो लोहे का होगा, इसमें फाइबर है तो बहुत ज़्यादा हीट भी नहीं होगा। जितना दिन चलाना है आप चला लीजिए, इसमें हीट नहीं होगा और इसमें ग्रीस जल्दी सूखेगा नहीं। और लोहे रहेगा तो उसमें हीट होता है, ग्रीस जल्दी जल्दी सूख जाता है।
तो हम कभी बेरिंग को ऐसे करके खोल के नहीं बैठाया था। तो हम, मैंने पहले सोचा ऐसे करके उसको लगाने के बाद ऐसे फिटिंग करेंगे तो बढ़िया से फिट हो जाएगा। तो ऐसे फिट नहीं हो रहा था। मैंने सोचा पहले दोनों छोटे हिस्सा को और बड़े को अंदर बैठाएँगे, उसके बाद बॉल को धीरे धीरे करके बैठाएँगे, वो फिट हो जाएगा। तो हम थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। तो बहुत ही फास्ट कर लेते हैं। तो ऐसे करके हमें हाथों में रखना है। तो दोनों को हिस्सा को रखने के बाद उसके अंदर बॉल को हम धीरे धीरे करके फिट कर लेते हैं। देखिए ऐसे करके उसको क्या करना है, थोड़ा गैप बना के उसमें फिटिंग करना है। हम थोड़ा आपको स्लो में दिखा देते हैं। थोड़ा हम इसमें धीरे धीरे करके अलग अलग पार्ट को, बेरिंग को अलग अलग कर लेते हैं। देखिए मैंने देखा दिया, ऐसे करके आपको फिट कर लेना है। तो आपको थोड़ा टाइम लगता है। देखिए इसके बाद हम हाथों से पेश करके बढ़िया से बैठ जाएगा। ये जो काम है ना, बहुत टाइम लगता है, आपको धैर्य बना के रखना है। तो मेरे ये जो काम है ना, मैं खेल सोचता हूँ, कुछ नहीं लगते हैं, मैं कर देता हूँ। तो बैरिंग को हम ग्रीसिंग कर लेते हैं, उसके बाद बैरिंग फिटिंग करके मशीन को हम चला सकते हैं। तो इसमें बैरिंग कंपनी वाला बैरिंग है, बहुत ही अच्छे हैं, तो हमें इसको चेंज नहीं करना है। तो हाँ, हम इसको ग्रीसिंग करने के बाद मशीन में फिट कर लेंगे। आगे वाला जो बैरिंग है हम उसको भी ग्रीसिंग कर लेते हैं। देखिए दोनों बैरिंग कंपनी बैरिंग है, बहुत ही अच्छे हैं, तो हम इसमें ग्रीसिंग कर लेते हैं। बैरिंग का मैंने साइज ठीक से नहीं देखा है, मेरे को मैं जितने काम किया हूँ उसके हिसाब से मैं बता सकता हूँ। तो इसमें बैरिंग जो है ना सिक्स टू जीरो टू और आगे पीछे वाला जो बैरिंग है सिक्स ट्रिपल जीरो। तो वॉशर डालने के बाद हम बैरिंग को फिटिंग कर लेते हैं। तो बढ़िया से बैरिंग को फिटिंग कर लेते हैं। तो बैरिंग थोड़ा ग्रीस मैंने ज़्यादा कर लिया, इसलिए थोड़ा टाइट हो रहा है। तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया था, हम थोड़ा फास्ट कर लिया। पीछे वाला बैरिंग हम गार्ड लगाने के बाद फिटिंग कर लिए। देखिए ये जो मशीन है ना, मशीन ऐसे ही लेके आया था, तो कुछ बाइंडिंग करके लेके आया था। तो हम थोड़ा फास्ट आपको दिखा देते हैं। इसमें स्विच जो है ना, स्विच हर सामान को खोल के रखा है, तो बहुत दिन से रखा हुआ था, कर नहीं पाया। मेरे से बोला भैया मशीन आप कर सकते हो, मैंने बोला आपको देखो जब भी मशीन का आर्मेचर ऑर्डर देता है ना, मैं उसका पैसा ले लेता हूँ। नहीं क्या होता है, बहुत बार मशीन दे के चला जाता है, लेके नहीं जाते हैं। मेरे दुकान पे बहुत सारे, मेरे शॉप जो है ना, वो बहुत सारे मशीन रखा हुआ है, आपको हम वीडियो दिखाएंगे। तो ऐसे भी होता है, आपको पैसा लेके रखना है, नहीं तो आपका पैसा उसमें रह जाएगा, वो लेके नहीं जाएगा, आपका नुकसान हो जाएगा। आपको ये करना है, नहीं तो आप वो भी उसका भी ख्याल रहेगा आपको पैसा दे के गया है।
तो इसमें स्विच को खोल के रखा था मैंने, पहले कभी नहीं देखा था ऐसे मशीन, इसका स्विच अलग होता है, इसमें पार्ट अलग होता है। तो मशीन में जो भी होता है ना, थोड़ा थोड़ा हमें देखना पड़ता है। तो धीरे धीरे हम इसको देखते हैं। तो आपको स्लो में दिखा रहे हैं। तो आप भी जब भी मशीन को खोलना, इसको आपको साफ़ सफाई जगह पे आपको काम करना चाहिए, नहीं तो इसका कुछ भी सामान गिर जाएगा ना, आप उसको पता नहीं होगा। तो इसमें सामान था तो आपने क्या करोगे, उसको छोड़ देंगे, बाद में आपको मिलेगा नहीं तो आपको दिक्कत बढ़ सकते हैं। तो हम सभी से रिक्वेस्ट करेंगे, जब भी आप नया मशीन खोलते हो आपको साफ़ सफाई जगह पे उसको खोलना है। तो उसका कुछ भी सामान गिर जाएगा ना, आपको पता चलेगा, तो आप उसको रख लेना, बाद में उसको फिटिंग कर सकते हो। तो इसमें वो भर के लेके आया था एक पॉली बैग में। तो उसका हर सामान हमें चेक करना है, कहाँ पे उसमें सेटिंग था, मैंने तो खोला नहीं था, दूसरे ने खोला है, तो मैं उसको देख लेता हूँ। उसके बाद बढ़िया से फिटिंग करने के बाद बढ़िया से हम फिटिंग कर पाएंगे। तो ऐसे भी आपके साथ भी हो सकता है, किसी ने उसको मशीन को रिपेयर किया, आपके पास लेके आया सामान को ऐसे खोल के, तो आपको पहले उसको बढ़िया से देख लेना है कहाँ से उसको सेट करना है, उसके बाद आप बढ़िया से सेट कर पाओगे। तो आपको तो उसको बढ़िया से खोला नहीं है ना, तो आप वो मशीन नया है आपके लिए, तो ऐसे करके भी आप काम कर सकते हो। तो हम हर चीज़ को, मैंने पता नहीं था ये स्प्रिंग कहाँ पे डालना था, तो मैंने सोचा ऐसे उसमें डालेंगे, तो हम उसको वो भी टेस्ट कर रहे हैं। देखिए मैंने खो खोलता तो मेरे को पता होता एक कहाँ पे रहते हैं, तो मुझे जो देख चेक करना है ना, तो हम इसको आपको स्लो में क्यों दिखा रहे हैं तो आपको भी पता चल जाएगा। तो ऐसे करके काम आपको कैसे करना है, तो मैं कैसे काम करता हूँ तो हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो मैंने सोचा इसमें जो लॉक करता है ना, लॉक वाला जो होता है ना, उसमें ही ये स्प्रिंग शायद डालता होगा। तो हाँ, इसमें ये स्प्रिंग फिटिंग होते हैं, तो इसमें ऐसे नहीं होते हैं, तो हम इसको छोड़ देते हैं। उसमें लॉक लॉक के लिए रहता है, लॉक हम करके देख लेते हैं, लॉक बढ़िया से हो रहा है। देखिए इसमें लॉक बढ़िया से हो रहा है। तो लॉक छोड़ने के बाद वो ऐसे ही बाहर हो रहा है। तो इसमें जो टेक्नोलॉजी कंपनी यूज़ किया बहुत ही अच्छे हैं। और इसमें स्विच आपको अलग से खरीदने को मिलेगा, उसका हर पार्ट अलग होता है। तो इसमें आर्मेचर हम फिटिंग करके देख लेते हैं, इसमें बेरिंग प्लेस बढ़िया है, तो बेरिंग प्लेस बिल्कुल सही है, बढ़िया से फिटिंग भी हो रहा है, इसमें बेरिंग हिल नहीं रहा है। तो हम फिर भी से जब भी इसको फिटिंग करेंगे साफ सफाई करने में डेंडाइट डाल के बढ़िया से फिटिंग कर लेंगे। तो थोड़ा हम ग्रीसिंग कर लेते हैं। देखिए हम थोड़ा ग्रीसिंग कर लेते हैं, इसमें ज़्यादा ग्रीस मत करना, थोड़ा करना। और उसका अंदर वाला जो ग्रीस है उसको आपको हाथ लगा के देखना है, उसमें कुछ है नहीं है, तो ग्रीस आपको देख लेना है, ज़्यादा रहेगा तो आपको बाहर कर लेना है।
उसके बाद आप बढ़िया से साफ़ सफ़ाई करने के बाद मशीन को फिटिंग कर लेना। देखिए तो हमें डेंडाइट डालना है, थोड़ा सा उसमें साफ़ सफ़ाई कर लेते हैं, ग्रीसिंग रहता है तो उसमें बढ़िया से चिपेगा नहीं, तो हम उसमें डेंडाइट डाल लेते हैं घुमा घुमा के। देखिए ऐसे करके आपको डेंडाइट डाल लेना है। तो हम बैरिंग में डाल लेते हैं, उसके बाद बढ़िया से हम फिटिंग कर लेंगे। आपको जो काम है ना थोड़ा देख के करना है, थोड़ा हम स्लो में दिखाते हैं तो आप बढ़िया से काम सीख पाओगे। ऐसे करके आप डेंडाइट को बढ़िया से डाल लेना। हम आर्मेचर को फिटिंग कर लेते हैं। आपको धीरे से उसको सीधा रख के उसको फिट करना है, तो घुमा के भी आपको चेक कर लेना है, बढ़िया से वो फिट हो गया है। उसके बाद हम फील्ड कॉइल को फिटिंग कर लेते हैं। Makita कंपनी का जो भी मशीन होता है बहुत ही अच्छे होता है और उसमें टेक्नोलॉजी जो भी यूज़ करते हैं बहुत ही अलग होता है। तो आप, मैंने उसमें लॉक लगाना भूल गया था, तो हम लॉक को लगा लेते हैं। तो इसको ये लॉक से ब्लेड ओपन होता है, तो लॉक नहीं रहता है ना, बहुत दिक्कत हो जाता है। तो बढ़िया से हम इसको सेट कर लेते हैं, ऐसे हाथों से पेश कर करके हम उसको बढ़िया से सेट कर लिया। उसके बाद इसमें वायरिंग को हम ऐसे करके बढ़िया से फिट कर लेंगे। तो हम थोड़ा फास्ट में आपको दिखा देते हैं। ऐसे करके आपको बढ़िया से फिटिंग करना है, कनेक्शन कर लेना है स्विच के ऊपर। हम स्विच में कनेक्शन करने के बाद मशीन को फिटिंग कर लेते हैं, तो बढ़िया से फिटिंग भी हो जाएगा। थोड़ा हम फास्ट कर लेते हैं। उसमें जो भी जिसके पास मशीन था वो उसका सामान बढ़िया से रखा था, मशीन लेके आया था, वो बोल रहा था एक साल से रखा हुआ था। मेरे को विश्वास नहीं हो रहा कोई ऐसे क्यों कर सकता है। तो आप एक चीज़ करना, आप किसी के पास मशीन रिपेयर करने के लिए लेके जाओगे तो उसको बोलना जल्दी से आपको सामान लेके आने के लिए, एक महीने से ज़्यादा हो जाएगा तो आप उसके पास से मशीन लेके दूसरे पास ले देना। जो मशीन का काम करते हैं वो कभी, हम कभी तो मशीन दो चार दिन से ज़्यादा नहीं रखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सात दिन, उससे पहले मशीन हम रिपेयर कर देते हैं, आर्मेचर मिल जाता है। तो मैं रैलीवुड कंपनी का मैंने ये तो राउटर मशीन का आर्मेचर ऑर्डर दिया है, अभी तक नहीं मिल रहा है। बोला कंपनी से ऑर्डर दिया, मिल ही नहीं रहा। दो तीन जो महाजन है जहाँ से हम माल खरीदते हैं, मैंने ऑर्डर दिया, मिल नहीं रहा बोला। तो ऐसे भी कभी कभार हो जाता है, जो चालू मशीन होता है ना वो बढ़िया से मिल जाता है, चालू नहीं होता है ना वो थोड़ा टाइम लग जाता है। तो मशीन को हम थोड़ा लॉक करने के बाद हम घुमा लेते हैं, उसमें हम कार्बन फिटिंग करने के बाद हम मशीन को चला सकते हैं।
मशीन में हम अभी कार्बन, इसमें यॉर्कर कंपनी का कार्बन है। देखिए, ये कार्बन स्लो किलो मशीन का कार्बन है तो हम यही कार्बन मशीन में ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो आपको एक चीज़ हम दिखा दें, कंपनी वाला जो कार्बन है, इसका जो कार्बन है थोड़ा स्प्रिंग थोड़े बड़े हैं, देखिए। और इस कार्बन का स्प्रिंग थोड़ा मोटा भी है, कंपनी वाला जो ओरिजिनल कार्बन है तो इसमें थिकनेस थोड़ा पतला कम ज़्यादा है, इसमें फिट हो सकता है, ऐसे कुछ भी नहीं होगा। और यॉर्कर का जो कार्बन है बहुत ही अच्छे होता है, बहुत दिन मशीन चलते भी है। तो हमें क्या करना है तो मशीन का जो कार्बन का स्प्रिंग है ना, बहुत ही बड़े है और वो सख्त भी है, तो ऐसे लगाएँगे तो मशीन जल सकता है। तो हम क्या करेंगे, तो हम आपको कुछ अलग चीज़ दिखा रहे हैं। तो इसमें क्या होगा, ये स्प्रिंग को हमें खोलना है। खोलने के बाद दूसरे स्प्रिंग, जो पुराना वाला स्प्रिंग है, इसमें फिटिंग करेंगे, नया वाला स्प्रिंग खोल देंगे। तो ऐसे करके भी हम काम करते हैं। तो स्प्रिंग को आप बाहर कर लेना ऐसे कुछ सामान से। तो हम थोड़ा फास्ट में आपको दिखा देते हैं। तो ये थोड़ा स्लो में होता है, तो इसके आपको स्प्रिंग को थोड़ा ऊपर उठा लेना है। उसके बाद आपको तार को ऐसे लगाने के बाद घुमा घुमा के आपको खोल लेना है। देखिए ऐसे करके आप खोल लेना। तो खोलने के बाद दोनों कार्बन को खोल लेना और दूसरे जो कंपनी वाला स्प्रिंग है उसको इसमें फिट कर लेना। तो हम इसको भी खोल लेते हैं। तो देखो, हम जो काम करते हैं ना, तो आप आपको सभी काम धीरे धीरे करके सिखा देते हैं। आपके पास कार्बन नहीं होता है तो अच्छा वाला कार्बन है, उसका स्प्रिंग थोड़े लंबे कम होता है, तो कंपनी वाला स्प्रिंग थोड़ा अलग होता है। तो आप कंपनी वाला स्प्रिंग अच्छा रहेगा तो आप उसमें फिट कर सकते हो। देखिए ऐसे करके आप फिटिंग कर लेना, तो मशीन बढ़िया से चलेगा, उसमें कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा। नहीं तो क्या करोगे, आपके पास जो भी कार्बन है इसमें डाल देंगे तो उसमें स्प्रिंग थोड़ा टाइट रहेगा, मशीन जल जाएगा। तो मैं दूसरे वीडियो में आपको देखा है स्प्रिंग टाइट होने से मशीन में क्या प्रॉब्लम होते हैं। जो makita कंपनी का और एक मशीन था उसमें हम आपको दिखा दिया। तो कंपनी वाला जो भी मशीन होता है उसमें स्प्रिंग थोड़ा अलग होता है, उसमें स्प्रिंग स्प्रिंग थोड़ा लाइट होता है और उसमें छोटा भी होता है, तो उसका प्रेशर कम होता है। और बहुत सारे मशीन में होल्डर थोड़ा बड़ा होता है, होल्डर बड़ा होने से उसमें प्रेशर रह जाएगा तो कुछ नहीं होगा, इसमें होल्डर थोड़ा छोटा होता है इसलिए प्रेशर कम होता है। तो आपको उसमें सभी मशीन के कार्बन स्प्रिंग के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, नहीं तो मशीन आप फिटिंग कर देंगे ख़राब हो जाएगा। तो ये बड़ा वाला स्प्रिंग है, बहुत हार्डी भी है, कंपनी वाला ये स्प्रिंग है, तो ये स्प्रिंग इसमें हम फिटिंग करेंगे। तो हम आपको फिटिंग करके भी दिखा देते हैं कैसे फिटिंग होते हैं। इसमें जो कार्बन में हम जो कंपनी वाला स्प्रिंग है ना, इसमें फिटिंग कर लेते हैं। देखिए आपको ऐसे करके फिटिंग कर लेना है। तो हम दूसरे कार्बन को नीचे रख लेते हैं। तो ऐसे घुमा घुमा के आपको फिटिंग कर लेना है। देखिए ऐसे करके आपको फिटिंग करना चाहिए। देखिए हम फिटिंग कर लिए हैं। तो कंपनी वाला स्प्रिंग हम दूसरे कार्बन में बढ़िया से फिटिंग कर लिए हैं। तो ऐसे करके भी आप काम कर सकते हो। मशीन को हम चला लेते हैं।
ভালো হচ্ছে
সেই
হ্যাঁ।
କାର୍ବନ ଗୁଲା ସେ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଲେନି।
সে দেখিয়ে দেবো অসুবিধা নাই। हो गया।
वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरा वीडियो आपको कैसा लगा।